दोस्तों, क्या आपको पता है कि इसी साल देश में एक ऐसी बाइक लॉन्च होने वाली है जिसकी टॉप स्पीड एक किलोमीटर पर आवर की है और ये बाइक सिर्फ 2.9 सेकंड्स में 0 से 60 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार पकड़ लेती है। इतना ही नहीं, इस बाइक में अनेक प्रीमियम फीचर्स दिए गए हैं और सबसे खास बात कि ये एक इलेक्ट्रिक बाइक है। एक्साइटमेंट बढ़ गई ना? अगर हाँ तो पूरे वीडियो को जरूर देखिए और ऐसे ही लेटेस्ट ऑटोमोबाइल न्यूज देखते रहने के लिए हमारे चैनल Hindi Auto News को सब्सक्राइब करके बेल का आइकन जरूर प्रेस कर दीजिए। हम बात कर रहे हैं अल्ट्रावायलेट F77 बाइक की। Bangalore based electric startup company Ultraviolette ने हाल ही में अपनी इस इलेक्ट्रिक बाइक को पेश किया है और अब कंपनी ने इसका टेस्टिंग वीडियो भी जारी कर दिया है। अल्ट्रावायलेट F77 एक electric sports bike है जिसमें एसी मोटर और 4.2 किलोवाट आवर कैपेसिटी के तीन लिथियम आयन बैटरीज दी गई हैं, जिसे एक बार फुल चार्ज करने पर यह electric sports bike 150 kilometre तक की ड्राइविंग रेंज देती है। और खास बात यह है कि फास्ट चार्जिंग से इसकी बैटरी को चार्ज करने में करीब सिर्फ डेढ़ घंटे का समय लगता है। वहीं घर पर स्टैंडर्ड चार्जर से चार्ज करने के लिए पांच घंटे का समय लगता है। बता दें कि अल्ट्रावायलेट F77 देश की पहली electric sports bike है और कंपनी ने इस बाइक में वो सभी स्पेसिफिकेशंस को शामिल किया है जो एक स्पोर्ट्स बाइक में होते हैं, जैसे कि इस बाइक में लगी इलेक्ट्रिक मोटर 2250 आरपीएम पर 33.5 हॉर्स पावर और 90 न्यूटन मीटर का पीक टॉर्क जनरेट करती है। टॉप स्पीड और एक्सेलरेशन की बात करें तो अल्ट्रावायलेट F77 की टॉप स्पीड एक किलोमीटर पर आवर की है और ये बाइक 2.9 सेकंड्स में 0 से 60 की स्पीड पकड़ लेती है। वहीं 0 से 100 किलोमीटर पर आवर तक पहुंचने के लिए इसे सिर्फ 7.5 सेकंड्स का समय लगता है। सस्पेंशन की ओर ध्यान दें तो अल्ट्रावायलेट F77 के फ्रंट में इन्वर्टेड कार्ट्रिज टाइप फोक्स और रियर में gas charged preload adjustable shock absorber दिए गए हैं। वहीं बेहतर ब्रेकिंग के लिए इस बाइक में front and rear hydraulic disc brakes के साथ dual channel anti lock braking system दिया गया है। फीचर्स की बात करें तो इस इलेक्ट्रिक बाइक में automotive TFT LCD instrument cluster दिया गया है, जो कि एंड्रॉइड और आईओएस दोनों स्मार्टफोन्स की कनेक्टिविटी फीचर्स के साथ आती है। इसके अलावा इस बाइक में temperature sensor, active tracking, LTE integrated eSIM और शॉक इंपैक्ट सेंसर जैसे कई प्रीमियम फीचर्स दिए गए हैं। Ultraviolette F77 air strike, shadow और लेजर जैसे तीन कलर ऑप्शंस के साथ आएगी। कीमत और Launch Date की बात करें तो इस electric sports bike को करीब ढाई से तीन लाख रुपए की कीमत के साथ बिक्री के लिए लॉन्च किया जा सकता है और कंपनी इसे इस साल के अंत तक या मार्च 2022 तक भारत में बिक्री के लिए लॉन्च कर देगी। वहीं आप अल्ट्रावायलेट F77 का कंपनी की ऑफिशियल वेबसाइट से प्री ऑर्डर भी कर सकते हैं। तो दोस्तों, आपको upcoming Ultraviolette F77 electric sports bike कैसी लगी comment करके जरूर बताइए और वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर करने के साथ ही हमारे चैनल Hindi Auto News को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you very much.